अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में इस फ़्रॉक की पूरी डिटेल जानने के लिए आपने वीडियो पूरी एंड तक वॉच करनी है। सो प्लीज़ चलते हैं वीडियो की तरफ।
A few moments later.
ये मेरे पास कपड़ा है, मैंने ये लिया सात सौ रुपये का। ये बहुत लंबाई में और चौड़ाई में कपड़ा था और इसकी चौड़ाई और लंबाई काफ़ी ज़्यादा थी। ये देखें, ये बच गया था कपड़ा। अब मैंने इसके बंचेस जब उतार के एप्लिक करके वो कटवर्क करके और फिर मैं इसको दूसरी फ़्रॉक के ऊपर लगाऊंगी, वो भी मैं आपसे लाज़िम शेयर करूंगी। सो प्लीज़ ये जो इसका जो ऊपर वाला हिस्सा है, वो जो वीडियो मैंने, वो जो वीडियो में मैंने फ़्रॉक बना के दिखाई है आपको मॉडल की, वो आप लाज़िम देखना और वीडियो एंड तक देखना। वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट बॉक्स में आपने लाज़िम बताना है। तो चलते हैं वीडियो की जानिब। ये कपड़ा बच गया था, इस कपड़े के पैचेस उतार के सारे और मैं दूसरे उसके ऊपर लगाऊंगी। अच्छा, मैंने इसमें से एक फ़्रॉक बनाई थी और एक फ़्रॉक बनाने के साथ मैंने दुपट्टा बनाया था, जो कि आगे चल के मैं आपसे शेयर करूंगी। मैंने ये सात सौ रुपये का लिया था। उसके बाद मैंने इसके ऊपर पेटी जो बनाई थी उसकी भी मैं प्राइस आपसे शेयर करूंगी। और इस तरीके के ये जो कपड़े होते हैं, ये जो पीसेस होते हैं, आप कभी Landa Bazar जाओ, देखा है वहाँ पे कितने खूबसूरत पर्दे होते हैं। मैंने वो या इस तरीके से लिया था, ये दो लिए थे चौदह सौ के, और लेने के बाद फिर मेरा ये बच गया था। ये इसकी बैक साइड थी, इसकी फ्रंट साइड भी नज़र आएगी, जिसके ऊपर इसकी वेलवेट बड़ी क्लियर नज़र आएगी और बड़ी खूबसूरत ब्राउन कलर की लग रही है इसमें। इसकी जो ज़मीन है वो मल्टी कलर टिशू पे था। वैसे तो ये कपड़ा टिशू पे था और टिशू का जो कपड़ा है ना, मुझे बहुत चीप सा लगता है, यानी कि चुभता ही रहता है। लेकिन जब मैंने इसको स्टिच किया था तो इसने बिल्कुल भी परेशान नहीं किया। और ये कपड़ा जो है ना, मतलब मैंने ओवरलॉक करवा लिया था नीचे, और वैसे पीस भी छोटा सा लगाया था तो बिल्कुल भी बच्ची को चुभा नहीं। वैसे मेरे बच्चों को आदत है कि वो चुभे हुए, चुभने वाले जो कपड़े होते हैं ना, उनको बिल्कुल पसंद नहीं करते। अगर आपको मेरी ये ड्रेसिंग पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लाजमी बताना, ताकि मैं आपके बच्चों के आइडियाज़ या बड़ों के ड्रेसेस के आइडियाज़ लाज़िम आपकी खिदमत में पेश करूँ। तो चलते हैं इसकी फ़्रॉक की तरफ, जो मैंने फ़्रॉक रेडी की है और इंशाअल्लाह आपको पसंद आएगी। और ये तो मैंने कपड़ा लिया था, इसकी सारी डिटेल मैंने आप लोगों से शेयर कर दी है। और मुझे कोई परेशानी का सामना नहीं करना पड़ता और ना ही मुझे अपने बजट में रह के मैं ये सारे काम कर लेती हूँ। मुझे ज़्यादा महंगे और एक्सपेंसिव कपड़े बिल्कुल पसंद नहीं हैं। तो टनटना, ये देखो, ये है मेरी फ़्रॉक और ये मेरी बेटी की फ़्रॉक है, मेरी नहीं है, सॉरी। और इसे मैंने ख़ुद ने स्टिच किया है और मुझे ना बड़ा मज़ा आता है बच्चों के कपड़े स्टिच करने में, बच्चियों को प्यारे प्यारे कपड़े पहनाने में। हर मदर का ख्वाब होता है, हर मदर चाहती है कि मैं अपनी बेटी के लिए कुछ अच्छा सा design करूं। और जब मार्केट में हम जाते हैं, इतनी महंगी महंगी फ़्रॉक्स वगैरह देखते हैं और वो फिर बच्चों को या तो लूज़ होती हैं या कुछ ना कुछ मसला होता है या वो हमारे बजट से आउट होती हैं। तो ये बजट में रह के मैंने बहुत प्यारी फ़्रॉक बनाई है, इंशाल्लाह आपको भी पसंद आएगी। और इसकी बॉक्स प्लेट डा, डाली थी मैंने ऊपर, मैंने टू फिफ्टी का कपड़ा लेके बाजू और पेटी के लिए ले लिया था उसके साथ मैचिंग में। वैसे तो मैं वेलवेट का लेने लगी थी, लेकिन फिर मैंने कहा ये सारा ही वेलवेट वेलवेट हो जाएगा, तो चलो मैं कुछ हट के लेती हूँ, कल को मेरा मूड बना चेंज करने को तो वो भी मैं कर सकती हूँ। वेलवेट बहुत महंगी मिलती है, बारह सौ रुपये गज़ मिलती है। और फिर मैंने इसके नीचे शमीज़ भी लगाई थी, इतना ही फैब्रिक रखा था शमीज़ का जितना ऊपर वाला कपड़ा था। और उसी के साथ का जो साइड वाला कपड़ा था ना पर्दे का, वो मैंने कटिंग किया और कटिंग करके मैंने ये इस तरीके से दुपट्टा बनाया। इसके साइड पे मैंने सौ या डेढ़ सौ रुपया दिया होगा, मैं मुझे सही याद नहीं। तो फिर मैंने उसको जो है ना उसमें डाला था, तंदी जो होती है ना, तंदी, मशीनी तंदी, वो डलवाई थी। और डलवा के और डलवाने के बाद मैंने फिर ये खुद ने बीच में चुनटे डाली थी। इसकी जो फाइनल लुक होगी वो भी मैं आपसे शेयर करूँगी। ये मैंने दुपट्टा बनाया है, सात सौ रुपये में ही ये मेरा सारा कवर हो गया। सेवन हंड्रेड तो ठीक है, लेकिन उसके साथ फिर दुपट्टा भी निकाल लिया। और ये इसकी फाइनल लुक है, आप देख सकते हैं दुपट्टा कितना खूबसूरत लग रहा है। और ये मेरी बेटी की अपना ढेरों ढेर ख्याल रखना।
फाइनल।
अल्लाह हाफिज़।